आज हम मनाएंगे बिल्कूल मार्केट स्टायल समोसे समोसे खाना तो सभी को पसंद होता है पर बनाने में जंजट लगती हैं जब भी हम मार्केट जाते हैं तो समोसे देखते ही समोसे खाने का मन होता है तो आज मैं आपको 5 मिनिट में 50 से भी ज़्यादा समुसे बनाना बताऊंगी और इसमें ज़्यादा महिनत भी नहीं लगती हैं फटा-फट से समुसे बनके तयार हो जाते हैं आप मेरे चैनल पर पहली बार आये हैं तो प्लीज लाइक शेयर करना ना बूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि न्यू अपडेट आप तक शरूर पुहुँश सके और आपका मेरे राजस्तानी किचन में स्वागत है आज मैं आपको एक न्यू ट्रिक बताने वाली हूं जिससे फटाफट से समोसे बनके तयार हो जाते हैं और हमें जादा मेनत भी नहीं करनी पड़ती हैं अब हम समोसे बनाना स्टार्ट करते हैं समोसे बनाने के लिए मैंने एक मिक्सिंग बाउल लिया ही उसमें दो चम्मच तेल डालेंगे और हम इसमें एक चम्मच पानी डालेंगे अब हम इसे 5-7 मिनिट तक अच्छे से फेटेंगे इस समोसे में बहुती अच्छा फ्लेवर आएगा और हमारे समोसे खस्ता बनेंगे और बिल्कुल मार्केर स्टाइल बनेंगे हमें इसे लगाता 5-7 मिनिट तक अच्छे से फेट लेना है आप देख सकते हूँ कि इसका कलर थोड़ा थोड़ा चेंज होने लग गया है और यह हैं थोड़ा सा गाड़ा होने लग गया है अब हम इसमें एक कटोरी मेदा डालेंगे थोड़ा सा हम इसमें अजवाइन डालेंगे अजवाइन को हम हातों से अच्छे से क्रेस्ट करके डालेंगे इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और अगर आपको अजवाइन पसंद नहीं है तो अजवाइन को इसकी भी कर सकते हो यह बिल्कुल ओप्शनल है अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि जो हमने मोयन बनाया था तेल का वो मेदे में अच्छे से मिक्स हो जाए अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका soft dough लगा लेंगे हमें इसमें थोड़ा-थोड़ा ही पानी डालना है अगर हम एकदम से ज़्यादा पानी डालेंगे तो यह धिला हो जाएगा और हमारा dough अच्छा नहीं बनेगा पहले में इसमें थोड़ा नमक डालना बूल गई थी तो अब मैंने इसमें थोड़ा सा नमक डाल दिया है और इसे अच्छे से mix कर लेंगे आप नमक पेले ही डाल लें अब हम इसका soft dough लगा लेंगे आप देख सकते हो कि हमारा dough कितने अच्छे से लग गया है इसी तरह से इसका dough लगाना है और उसके बाद हम इसे rest के लिए रख देंगे फिर हम आलू की filling तयार करेंगे filling मनाने के लिए एक पेन में तेल करम होने को रखेंगे उसमें जीरा डालेंगे जीरे को हम थोड़ी देर पकाएंगे जब तक कि इसका color बिल्कुल change नहीं हो जाए उसके पाद हम इसमें हरी मिर्च डालेंगे हरी मिर्च में ज्यादा ही डाल रही हूँ आप चाहो तो हरी मिर्च कम डाल सकते हो अगर बच्चु के लिए बना रहे हो तो फिर हम इसमें थोड़ी से काली मिर्च पाउडर डालेंगे और इसे थोड़ी देर और अच्छे से मिक्स करेंगे वह दिर दिर चलाएंगे थोड़ी से मसाले एड़ करेंगे दनिया पाउडर थोड़ा सा मिसमें लाल मिर्च पाउडर एड़ करेंगे थोड़ा सा इसमें हल्दी पाउडर थोड़ा सा नमक स्वात के अकोडिंग नमक हमे अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ी चमजबर के आमचुर पाउडर, आमचुर पाउडर से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, और इसे हम थोड़ी देर अच्छे से मिक्स करेंगे तेल में, और फिर हम मेश कियो हुए इसमें आलू डाल लेंगे, और आलू को मसाले मे अच्छे से मिक्स करेंगे, हमें गेश की फ्लेम को बिल्कुल मीडियम ही रखना ही, हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना अब हमें कटोरी लेंगे उसमें एक चम्मर्च मेदा डालेंगे और थोड़ा सा पानी डालके इसे अच्छे से मिक्स करेंगे पतला ही गोल बनाना है आप देख सकते हो कि कितने अच्छे से गोल बनके त्यार हो गया है अब हम इसे साइड में रख लेंगे और एक लोई लेंगे और इसे अच्छे से बेल लेंगे हमें थोड़ा बेलने में टाइम लगेगा क्योंकि ये मेदा है तो हम जैसे ही इसे पलटते हैं तो ये थोड़ा छोटा हो जाता है इसलिए हम दिर दिरे इसे अच्छे से बेल लेंगे आप देख सकते हो कि मैंने बेल लिया है और हमें इसे पतला ही बेलना है भाइं ज्यादा पतला भी नहीं रखना हैं जादा मोटा भी नहीं करना हैं और इसे थोड़ा पतला ही अच्छ से बेल लेना हैं फिर हम चाको की हेल्फ से इसे 4 हिस्थ596 काट लेगें है अब हम एक वड़ी चमध लेंगे कमझ बरके हम आलो की फिलिंग रखेंगें आपको मेरी व्पीडियो अच्छई मेरी लगे समय को लाइक करें ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और कमेंट में ज्वूर कुए आपको मेरी लख दिया है और अब हमने जो गोल त्याय किया है वो हम इस पर चारू तरफ लगा लेंगे ताकि यह अच्छे से चिपक जाए और यह अच्छे से चिपकेगा तो तेल में खुलेगा नहीं और हमारा तेल भी खराब नहीं होगा आप देख सकते हो कि मैं समोसे किस तरह से बना है हमें इसे अच्छे से दबाते हुए चिपकाना ही ताकि यह तेल में खुले नहीं और हमारा जो समोसा है वो अच्छे से बनके तयार हो जाए इसी तरह से हम सब पर अच्छे से गोल लगा लेंगे इसी तरह से हम सब समोसे बना लेंगे आपको मैं एक और बना के दिखा द लिया हैं और इसी तरह से हमें सारे समोसे बनाने हैं और मैंने पेले ही तेल गरम होने को रख दिया था तो हमारा तेल थोड़ा अच्छे से गरम हो गया है और हमें समोसे को बिल्कुल मीडियम आज पर ही अच्छे से फ्राइ करना है हमें बिल्कुल मार्केट स्टैल समोसे बनाने हैं तो उसी तरह से हमें इसे अच्छे से फ्राई करना होगा जब भी हम मार्केट में जाते हैं तो कहीं पे आपने समोसे बनते हुए देखा होगा वो समोसे को तलने में कितना टाइम लगाते हैं क्योंकि वह बिल्कुल medium आज पर उन्हें तिरी दिरी फ्राय करते हैं यह मेदा होता हैं तो हमें इसे medium आज पर ही फ्राय करना होता हैं अगर हम हाई फ्लेम करेंगे तो यह जल जाएगा और बाहर से जल जाएगा फिर अंदर से थोड़ा कच्छा कच्छा लगेगा और बिल्कुल भी समोसे अच्छे नहीं लगेंगे अब देख सकते हो कि इनका कलर कितना अच्छा आया है किते सुनेरे हो गए हैं अब हम इसे एक प्रेट में निकाल लेंगे और जो बचे हुए समोसे हैं वो भी हम इसमें डाल लेंगे और इसी तरह से हम इन्हें भी अच्छे से फ्राइ कर लेंगे हमें इन्हें भी मीडियम आज पर ही फ्राई करना है और बीच में हम इसे चलाते भी रहेंगे हमें इसे अलटते पलटते हुए दोनों तरब से सुने रहा होने तक अच्छे से फ्राई करना है और इन्हें भी अब हमें प्लेट में निकाल लेंगे आप देख सकते हो कि हमारे सारे समोसे बनके त्यार हो गए हैं और मैं तोड़के भी दिखा देती हूं कि यह कितना खस्ता बने हैं